संसार एक पुस्टक है जब तुम मेरे साथ रहती हो तो अक्सर मुझ से बहुत सी बाते पूछा करती हो और मैं उनका जवाब देने की कोशिश करता हूँ लेकिन अब जब तुम मसूरी में हो और मैं इलाबाद में हम दोनों उस तरह बातचीत नहीं कर सकते इसी लिए मैंने इरादा किया है कि कभी कमी तुमें इस दुनिया की और उन छोटे बड़े देशों की जो इस दुनिया में हैं छोटी छोटी कताएं लिखा करूँ तुमने हिंदुस्तान और इंग्लेंड का कुछ हाल इतिहास में पढ़ा है लेकिन इंग्लेंड केवल एक छोटा सा टापू है और हिंदुस्तान जो एक बहुत बड़ा देश है फिर भी दुनिया का एक छोटा सा हिस्सा है अगर तुम्हें इस दुनिया का कुछ हाल जानने का शौख है तो तुम्हें सब देशों का और उन सब जातियों का जो इसमें बसी हुई है ध्यान रखना पड़ेगा केवल उस एक छोटे से देश का नहीं जिसमें तुम पैदा हुई हो मुझे मालूम है कि इन छोटे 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 खतों में बहुत छोटी सी बाते ही बतला सकता हुई लेकिन मुझे आशा है कि इन थोड़ी सी बातों को भी तुम शौक से पढ़ोगी और समझोगी कि दुनिया एक है और दूसरे लोग जो इसमें आबाद हैं हमारे भाई बहन है जब तुम बड़ी हो जाओगी तो तुम दुनिया और उसके आदमियों का हाल मोटी मोटी किताबों में पढ़ोगी उसमें तुम्हें जितना आनंद मिलेगा उतना किसी कहानी या उपन्यास में भी ना मिला होगा यह तो तुम जानती ही हो कि यह धर्ती लाखों करोडों वर्ष पुरानी है और बहुत दिनों तक इसमें कोई आदमी ना था आदमियों के पहले सिर्फ जानवर थे और जानवरों से पहले एक ऐसा समय था जब इस धर्ती पर कोई जानदार चीज ना थी आज जब यह दुनिया हर तरह के जानवरों और आदमियों से भरी हुई है उस जमाने का ख्याल करना भी मुश्किल है जब यहां कुछ था लेकिन विज्ञान जानने वालों और विद्वानों ने जिन्हों ने इस विशय को खूप सोचा और पढ़ा है लिखा है कि एक समय ऐसा था जब इल्या धर्ती बेहत गर्म थी और इस पर कोई जानदार चीज नहीं रह सकती थी और अगर हम उनकी किताबे पढ़े और पहाड़ों और जानवरों की पुरानी हड्डियों को गौड से देखें तो हमें खुद मालूम होगा कि ऐसा समय जरूर रहा होगा तुम इतिहास के किताबों में ही पढ़ सकती हो लेकिन पुराने जमाने में तो आदमी पैदा ही ना हुआ था किताबे कौन लिखता तब हमें उस जमाने की बाते कैसे मालूम हो यह तो नहीं हो सकता कि हम बैठे बैठे हर एक बात सोच निकाले यहां बड़े मज़े की बात होती क्योंकि हम जो चीज चाहते सोच लेते और सुन्दर परियों की कहानियां गड़ लेते लेकिन जो कहानियां किसी बात को देखे बिना ही कर ली जाए वह ठीक कैसे हो सकती है लेकिन खुशी की बात है कि उस पुराने जमाने की लिखी हुई किताबे ना होने पर भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनसे हमें उतनी ही बाते मालूम होती है जितनी किसी किताब से होती है ये पहाड, समुद्र, सितारे, नदिया, जंगल, जानवरों की पुरानी हटियां और इसी तरह की और भी कितनी ही चीज़ें हैं जिनसे हमें दुनिया का पुराना हाल मालूम होती सकता है मगर हाल जानने का असनी तरिका यह नहीं है कि हम केवल दूसरों की लिखी हुई किताबे पढ़ ले बलकि खुद संसार रूपी पुस्तक को पढ़ें मुझे आशा है कि पथरों और पहाडों को पढ़कर तुम थोड़े ही दिनों में उनका हाल चानना सीख जाओगी सोचो कितनी मजे की बात है एक छोटा सा रोडा जिसे तुम सड़क पर या पहाड के नीचे पढ़ा हुआ देखते हो शायद संसार की पुस्तक का छोटा सा प्रस्थ हो शायद उससे तुमें कोई नहीं बात मालूम हो जाए शर्त यही है कि तुमें उसे पढ़ना आता हो कोई जबान उर्दू, हिंदी या अंग्रेजी सीखने के लिए तुमें उसके अक्षर सीखने होते है इसी तरह पहले तुमें प्रकरती के अक्षर पढ़ने पढ़ेंगे तभी तुम उसकी कहानी, उसकी पत्थरों और चटानों की किताब से पढ़ सकोगी शायद अभी तुम उसे थोड़ा थोड़ा पढ़ना जानती हो जब तुम कोई छोटा सा गोल, चमकीला, रोड़ा देखती हो तो क्या वह तुमें कुछ नहीं बतलाये था? यहां कैसे गोल, चिकना और चमकीला हो गया और उसके खुर्दरे किनारे या कोने क्या हुए? अगर तुम किसी बड़ी चटान को तोड़कर तुकडे तुकडे कर डालो तो हर एक तुकडा खुर्दरा और नोकीला होगा यहां गोल चिकने रोड़े की तरह बिल्कुल नहीं होता फिर यहां रोड़ा कैसे इतना चमकीला, चिकना और गोल हो गया? अगर तुम्हारी आँखे देखे और कान सुने तो तुम उसी के मुँँ से उसकी कहानी सुन सकती हो वहां तुमसे कहेगा की एक समय जिसे शायद बहुत दीन गुजरे हो वह भी एक चटान का टुकडा था ठीक उसी टुकडे की तरह उसमें किनारे और कोने थे जिसे तुम बड़ी चटान से तोड़ती हो शायद वहां किसी पहार के दामन में बढ़ा रहा तक पानी आया और उसे बहा कर छोटी गाटी तक ले गया वहां से एक पहाडी नाले ने ढकेल कर उसे एक छोटे से दरिया में पहुचा दिया इस छोटे से दर्या से वहा बड़े दर्या में पहुचा इस बीच वहा दर्या के पेंदे में लुड़कता रहा उसके किनारे गिस गय और वहा चिकना और चमकदार हो गया इस तरह वहा कंकर बना जो तुम्हारे सामने है किसी वज़ा से दर्या उसे छोड़ गया और तुम उसे पा गई अगर दर्या उसे और आगे ले जाता तो वहा छोटा होते होते अंत में बालू का एक जर्रा हो जाता और समुत्र के किनारे अपने बायों से जा मिलता जहां एक सुन्दर बालू का किनारा बन जाता जिस पर छोटे छोटे बच्चे खेलते और बालू के घरोने बनाते अगर एक छोटा सा रोड़ा तुम्हें इतनी बाते बता सकता है पहाडो और दूसरी चीजों से जो हमारे चारो तरफ हैं हमें और कितनी बाते मालूम हो सकती हैं ध्यान देने योग्य शब्द अकसर प्राय दामन पहाड के नीचे की जमीन खत पत्र चिठी आबाद बसा हुआ गड़ना निर्मान करना शर्ट प्रतिक्या वह बात जिस पर किसी बात का ना किया जाना कायम रहना निर्भर हो खुड़दरा जिसकी सता चिकनी ना हो दरिया नदी कि प्रत नार जिस्थ लुड़धर ने से लुड़व खुड़गर मेंदीB शर्ट ने वह हो जाना कायम रहना हो प्रत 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 नवचे झाल झाल